अभी तक जो कुछ मैंने कहा यदि कोई यह कहे कि आप यह सब कह करके क्या कहना चाहते हैं? किस बात को बताना चाहते हैं? कौन सा संदेज देना चाहते हैं? तो बहुत थोड़े में अधिक हैं, तो बहुत है कि हम अपनी जिम्मेदारी लें, अपनी हम जिम्मेदारी स्वें मिलें. मैंने एक दिन कहा था कि हर सुबह एक नई अपर्चुनेटी हमको मिलती है, और जब शाम को सुर्य अस्तफ होता है, तो यहाँ पूछता है, आज तुमने क्या किया? क्योंकि जो कुछ हम करते हैं, जो कुछ हम करते हैं, उसका अकाउंटेवल, उसके उत्तरदाई तो हम लेते ही हैं. लेकिन जो हम नहीं करते हैं और जिसे करना चाहिए था, उसके भी हम उत्तरदाई हैं, उसके भी जिम्मेदार हैं. यह एक प्रकार से मूल में हैं, जड़ में हैं. जिम्मेदारी उत्तरदाई तो हर उस चीज की जड़ में हैं, जो हम सोचते हैं, जो हम करते हैं, जिसकी कल्पना करते हैं, जिसे हम अपने जीवन में हासिल करते हैं, या जिसे हम हासिल नहीं करते हैं. यह क्यों है अपनी ही तो जिम्मेदारी है कोई दूसरे की थोड़ी जिम्मेदारी है यह मतलब जो व्यक्तिगत उत्तरदायत्व हमारे व्यक्तिगत कारियों की आधार शिला है इस चीज को जिस दिन हम समझ लेंगे न फिर तो बाकी बातें सब विस्तार की हैं मतलब जिस दिन ये महसूस करेंगे कि मैं जिम्मेदार हूं आटो मोड में आजाएंगे मतलब फिर कहाना नहीं पड़ेगा पुष्टक पढ़ना चीए, ध्यान करना चीए, साधना करनी चीए, सेवा करनी चीए ये क्या अभी भी हम केजी के भी त्यारती हैं, जिसको बताना पड़े, ऐसा बेठो, ऐसा करो, पुस्तक खोलो, पानिक बोटल वहां रखो, क्या अरत है इसका? कब तक के कोई हमको बताता रहेगा? मतलब किसी चीज को बार बार आपकी ही चीज है, आपको ही करना चीए, हमें ही करना चीए, उसको बार बार आकर कोई धक्का मारे, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है, हमने अभी जिम्मेदारी नहीं ली है अपने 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 जि अब छोटा सा बच्चा की क्या जिम्मेदारी है सब कुछ माता पिता करते हैं सब कुछ करते हैं वो निश्चिंद रहता है अब सुबा भी उठाना होगा तो मा उठाएगी मा उठाएगी कपड़ा भी बदलवाना होगा तो वो करेगी नाला नागत वो, सब कुछ, टिफिन तयार वही करना है, वो निश्चिन्द है, अब बच्पना ही बीते, वो बड़ा हो गया, जवान हो गया, फिर भी बच्पना नहीं गया, तो फिर कैसे बनेगा काम, इसलिए, ये अपनी जिम्बेदारी हम स्वेम समझ लें, अब इसका मतलब नहीं कि कोई इसको कर्तब्य और बोज हमाल ले, ये बहुत बड़ा बोज लेकर चल रहा हूं, नहीं, अब यसा नहीं कि जवाब दही की पैमाना भी नहीं है, यह तो हमारे एक व्यक्तिगत संकल्पा का आधार है, कि हम जीवन को स्वीकार करें, कि ये मेरा जीवन है, और इस जीवन में जो सबसे बेष्ट है, इसमें जो संभावना है, उस संभावना को पाएं, मतलब इस जीवन में जो सबसे बढ़िया क्या किये जा सकता है, आप सोचें इस चीज को, आखिरम क्यों आए, इस जीवन में भातिक उपलब दी ही, सब कुछ नहीं है इसका मतलब नहीं को उसको नकारा जा रहा है मतलब सबसे बड़ी उपलब दी जिसके लिए बुद्ध ने घर छोड़ा जिसके लिए महावीर ने कवीर ने, संतों ने बड़ी साधनाई की किसके लिए है इस जीवन की जो उच अवस्था है उसे पाने के लिए ये संभावना हर व्यक्ति में है हर व्यक्ति में है मतलब यह है कि जीवन को स्विकार है कि मेरा जीवन है और उसमें उसे अनभव करने के लिए हम प्रयास करें और उसे अनभव कर ले जाए ये उत्तरदवाइत का मतलब है अब आप इसको ठीक से समझ लें सीधी सी बात क्या है जिस दिन हम सब पैदा होते हैं तो पैदा होने में आसपास में कई लोग रहे होंगे हो सकता है डक्टर रहे हों कई नर्स हों या फिर मा के पास में और भी भी लाए रहे होंगे बहुत से लोग मतलब संसार के आगमन में सहयोग मिला लोगों ने सहयोग किया और जिस किसी ने भी हमारी पिट थप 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 आई हो लेकिन जो पहली सांस आए ध्यान दीजे जब आप बाहर आकर जो पहली सांस लिए ये किस ने लिए हम ही तो वो पहली सांस लेने के लिए जो हमने प्रयत ने किया स्वेम ने किया है फिर अगली सांस इसके लिए किसने मैनत की है खुद ने खुद ने पहली सांस हमने लिए सहाय तो चाहे दूसरों द्वारा मिली हो बास सही है लेकिन अपनी पहली सांस अकेल ही हमने लिये चाहे आपको कितना भी मदद मिली हो वह पहली सास अपने आप लिये अगली सास, अगली सास स्वयम, यह काम हमने स्वयम किया है दूसरी बात मतलब हमारे लिए कोई दूसरा नहीं जो सास लिया हो हमने लिया है और एक दिन तो यह आना ही है क्या, हम सभी मृत्यू हम सब की मृत्यू होने वाली है यह तो निश्चित है फिर क्या होगा यह आप ऐशे कभी आप ख्याल करिए कभी कि ऐसे व्यक्ति पास खड़े हो जो अब तब मरने वाला हो ऐसा हुआ हो तो कोई उसके हाथ को थाम के जोर से रखे तो क्या होगा जो अंतिम स्वांस है अंतिम स्वांस है क्या होगा उसका अंतिम स्वांस अकेले ही लेगा और हम सब भी जिस दिन ये बात आएगी हम अंतिम सास भी अकेले ही लेंगे जब आप हम सभी यहां से जाएंगे तो क्या होगा जितने आसपास के लोग रहेंगे कि हमरे सहयोग कर पाएंगे और जो कुछ उबलब्दी उसको छोड़ कर जिस दिन जाएंगे तो फिर क्या होगा इस धर्ती पर अंतिम सास लेंगे हम ही लेंगे और भावी हम अकेले लेंगे मैं फिर से कह रहा हूँ सहयता के लिए कोई चाहे अब डक्टर आये हो और बहुत से सही होगी हो आसु बहाने वाले लोग हो मतलब यहां से हम अकेले जाएंगे कोई साथ चलने वाला नहीं है सरल सी बात है हम अपनी पहली सास अकेले लेते हैं और अपनी अंतिम सास भी अकेले ही लेते हैं तो फिर यह बीच में यह कैसे है कि बीच में जीवन के मद्ध में हम आसा कर दें कोई दूसरा सांस ले मतलब हमारे लिए कोई दूसरा करे ये कैसे हो सकता है कौन लेगा भला मतलब इसको इज़्धन से समझे कि कोई भी हमारे लिए कभी एक सांस भी नहीं लेगा हमारे दिमाग में जाकर के कोई दूसरा सोचेगा नहीं हमारे लिए क्या हमारे दिदर कोई प्रवेश करके सोचेगा नहीं सोचेगा कोई हमारे सरीर में आकर के खड़ा नहीं होगा हमारे साथ जो भी घट ना घटेगी उसको जो महसूस हम करेंगे ना चाहे उससे हमको डर हो चाहे लाव हो ये कौन करेगा डर जो हम महसुस करते हैं हमारे बदला कोई दूसरा महसुस करता है कोई दूसरा नहीं करता है मतलब जो कुछ भी मेरे साथ होता है इसका अनभव मेरे अलावा उसे कोई दूसरा नहीं कर सकता है मेरे बदले में कोई सपना देखे मेरे भविष्य के कोशुंदर बनाने के लिए कोई दूसरा नहीं करने वाला है ना मेरे बदले में आशु भी भाने वाला नहीं है मुझे ही आशु भाना है मुझे ही मुश्कुराना है मुझे ही आशु भाना है मतलब हम अकेले नहायत अकेले पैदा होते हैं और जीते हैं और इस जीवन को छोड़के चले जाते हैं या शरीर या मन और आत्मा हमारे पास है देखिए हमारे पास एक शरीर है सबके पास में है साथ में मन है आत्मत हुई है अब इसके अनावा कौन है और इसमें जो कुछ भी घट रहा है इसको कौन महसूस कर रहा है यह हम ही तो कर रहे है तो कोई दूसरा कभी भी हमारे जीवन का एक पल भी हमारे लिए नहीं जी सकता है मैं आपके बदले जी रहा हूँ थोड़ी देर के लिए हमारे बदले कोई दूसरा नहीं जी सकता है यह काम हमें आप ही करना होता है यही उत्तरदाईत्वा है समझ रहे हैं यही उत्तरदाईत्वा है अब इस चीज को समझ लेंगे मैं अच्छा महसूस नहीं कर रहा हूँ अब इसके लिए मैं क्या करूँ मैं बदलू मैं बदलू मेरे अंदर में कुछ कमिया है तो क्या करूँ अब दूसरों को दोस्त देना सुरू करूँ दूसरी की जिम्मेदा ठहराऊ नहीं मैं अपने उपर लेना है अपने उपर लेना है इसको मैं इस ठहंक से भी बताऊं कम्प्यूटर के विशह में मैं बहुत तो नहीं जानता लेकिन सुनता हूँ आप लोगों से कि उनके तीन मुख्य रूप से पार्ट्स होते हैं तीन बुनियादी भाग होते हैं एक जो स्क्रीन होता है और एक कीबोर्ड या फिर उसमें टुच स्क्रीन भी होता है ब erwआ होता है हार्ड ड्राइब या कहना ही चाहिए प्रोगराम डिस्क तो कम्प्यूटर में क्या प्रोगरामिं की जा रही है इसको देखने के लिए स्क्रीन का प्रयोग करते हैं मतलब स्क्रीन पर ही परणाम भी दिखाई देते हैं यानि यह जानकारी जो हम चाहते हैं कि कम्प्यूटर हमारे लिए संग्रा करे तो कैसे पता चलेगा वहाँ क्या गया है हम जो डाले हो क्या है वहाँ देख लेते हैं उसी स्क्रीन में और कीबोर्ड में कीबोर्ड क्या है जिसके द्वारा हम कम्प्यूटर को निर्देश देते हैं कि भई यह डालना है लिख करके जो भी उसमें प्रोग्रामी मम कर रहे हैं और हार्ड आईक कर मतलब है वह की ऐसा है अंत्र है जिसमें हम जानकारी दर्ज करते हैं संग्रा करते हैं स्टोर करते हैं मतलब हम इस पर जो जानकारी दर्ज करते हैं वहाँ फिर उसमें हमेशा क्लिए रह जाता है और तब तक के जब तक के उसको फिर से हटा करके दूसरा नो कोई उसमें हम रखे मिटा करके खाली न कर दे ऐसे ही मानो मस्तिस का है मतलब ये बुन्यादी हिस्से इसी प्रकार से कम्प्यूटर का इस्रीन करते क्या है अब समझी इसको कम्प्यूटर का इस्रीन करते क्या हमारा हुलिया हमारा संसार मतलब जो कुछ आपने उसमें डाला है, वो किसमें दिखाई दे रहा है? इसक्रीम में आप उसे देख सकते हैं, ऐसे ही हमारे जो कुछ भी उपलब्दी हमने पाई है, जैसा मेरा स्वास्त, जैसा मेरा धन, जैसा मेरा सुख दुख, जो मेरी हानिलाव, जो मेरा मान सम्मान, जो कुछ है, वो क्या है, वो सब इस्क्रीन में दिखाई दे रहा है, वो मुझ में दिखाई दे रहा है, वो इस्क्रीन है, और की बोर्डक मतलब क्या हुआ, यह जो जितनी हमारी ग्यानेंद्रिया है न, आख, ना, कान, आख से सुन, देखना, कान से सुनना, नाख से सुनना और इस पर सकरना जो कुछ भी हम करते हैं एक प्रकार से एक प्रोग्रामिंग करना है समझ रहे हैं न यह क्या करना है इन पांच ग्यानेंद्रियों के द्वारा ही मस्तिस्क में उसकी प्रोग्रामिंग होती है क्या देख रहे हैं क्या सुन रहे हैं क्या खा रहे हैं, और इसलिए जो उपनिशाने बात आती है, कि आहारशुद्ध शत्वशुद्धी, ये इसलिए बात कही जा रही है, ऐसलिए कि कुछ भी डाल रहे हो, ये कंप्यूटर वालों का ही सिद्धान्त है, गारवे जीन, गारवे जाउट, येदि कचड़ा होगे, तो कचड़ा बाहर निकलेगा, जो इंपूट होगा, वही आउटवूट होगा, तो अभी जो आउटवूट हो रहा है, इसका मतलब क्या है, हमने वह इंपूट किया है, की बोर्ड से हमने उसको प्रोग्रामिंग की है, मतलब उसके द्वारा भोज भेजेगे प्रो प्रियोक करते हैं, तो हमारे हार्ड वाइस, हमारा क्या हार्ड वाइस, मतलब हमारा अउचेतन मन, जहां पर वो सब संग्रहित होता है, प्रतेक अनभव, हमारे अउचेतन मन में दर्ज हो जाता है, प्रोग्राम हो जाते हैं, आप ख्याल करिए, आपने गलट टाइप कर द अब print out लेने जब देख हैं अरे, यहाँ पर क्या हो गया है अब उसमें क्या होगा एक मात्र का, जहाँ पर आपको कहा होना चाहिए, महाँ पर हो गया है से अब उसको क्या कर रहे हैं आप अब उसको आप razor ले करके मिटा रहे हैं या फिर उसमें कुछ ऐसा कलम से ठीक ठाक कर रहे हैं अब ठीक हो गया होगा अब ठीक हो गया कि फिर से प्रिंट आउट करें तो क्या हो गया आपने कहां ठीक किया जो आपने कागज बाहर निकाला प्रिंट आउट करके वहां आपने ठीक किया अब क्या मान रहे हैं अब ठी अब फिर से आप प्रींट आउट निकालेंगे एक था होगा? सुधार कहां करना चाहिए? कागाज में सुधार मत करो? कहां करना है? जहां आपने वहां गलत डाला है, उसे ठीक कर दो अब फिर zijn प्रींट आउट करेंगे न, मतलब अब इसको जो ठीक ठा कर रहा है iliya को बाह आप ठीक कर लीजिए फिर तो रिजल्ट ही बहार आने वाला है अच्छा रिजल्ट आएगा ही इसलिए ये जो हमने किया है इसमें परिवर्तन की जरूरत है ये जिम्मेदारी किसकी है जरा ख्याल करिए हमने प्रोग्रामिंग करते समय गलती कर ली दो धन दो बराबर पांच अब क्या होगा किसी भी गडित को हम हल करेंगे तो क्या होगा कोई भी हम समाधान ढूंडना चाहेंगे कोई भी प्रशन हल करेंगे तो क्या होगा हर बार गलत आएगा अब इसमें स्क्रीन की गलती है जो उसके हार्डवेर उसकी गलती है क्या है प्रोग्रामिंग की गलती है मतलब इसको ठीक करना है और उसको जैसे ठीक कर लिए सब ठीक हो जाएगा मतलब उत्तर दाई हमें स्विकार करना है कि मैं जो कुछ मेरे जीवन में रिजल्ट आ रहा है ये मुझे ही बदलना है को जिस दिन आप स्विकार करेंगे उस दिन मैंने कहा था ना आप आटो मोड में आ जाएंगे आप की की स्टाटर नहीं रहेंगे बार अबर आपको की क मारना पड़े क्या होगा आप सेलफाइ स्टाटर हो जाएंगे स्वैम करेंगे कि ये मुझे करना है अरे मुझे पढ़ना है मुझे ध्यान करना है मुझे सत्संग में उपस्तित होना है कि बार बार ये कहना पड़े इसके मात्त को बार बार बताना पड़े कोई जरुरत ही नहीं है क्योंकि भीतर से उससे आप महसूस करते हैं और स्वेम अपने लिए करते हैं फिर उस दिन से बहाना बनाना हम छोड़ देंगे है ना अभी तो यह सब न करने के लिए बहाना बनाते हैं समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाहता हूं यह सब न करने के लिए बहाना बनाते हैं फिर जब दिन उसके महत्त्व को समझेंगे करने के लिए बहाना बनाएंगे आप अब ढूनेंगे कैसे निकालओ कैसे निकालों समय कैसे करलों कैसे पढ़नों और थोड़ा से क्यों आपको स्व elkaar को प्रगति करने की सूज होने लग जाएगी स्वेम को आगे बढ़ने का मन बनने लग जाएगा यह उत्तरदाईत्व है यह जिम्मेदारी है और जिस दिन ये विस्तिति जब तक कि इस्तिति नहीं आई है स्वतह अपने आप में करने की जागरिती नहीं आई है तब तक हम अपने जीवन की जिम्मेदारी नहीं ले रहे हैं यह लेना हम सुरू करें